तो दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमारे फ़ोन में इन डिस्प्ले लगा हुआ है, यहाँ पे अपना हम फिंगर लगाएंगे, ये हमारा फ़ोन ऑन हो जाएगा। सो हेलो गाइस, यहाँ पे देखेंगे हमारे पास में है redmi 10A phone. दोस्तों इस फ़ोन में आप in display fingerprint lock लगाना चाहते हैं तो कैसे लगाएंगे, आज इस video में मैं आप सभी को यही बताने वाला हूँ। दोस्तों in display fingerprint lock लगाने के लिए सबसे पहले आपको अपनी सेटिंग ओपन कर लेना है। इस तरह से सेटिंग ओपन हो जाने के बाद में दोस्तों नीचे की तरफ एक बार स्क्रॉल करेंगे। इसके बाद में दोस्तों यहाँ पे आपको पासवर्ड एंड सिक्योरिटी का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर इस तरह से क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको स्क्रीन लॉक पे इस तरह से क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद में दोस्तों आपको अपना एक स्क्रीन लॉक डाल देना है। स्क्रीन लॉक डालने के बाद में देखेंगे यहाँ पे लिखा हुआ है टर्न ऑफ स्क्रीन लॉक। दोस्तों इस पर इस तरह से क्लिक कर देंगे, इसके बाद में ओके कर देंगे। अब दोस्तों आपके फ़ोन में जितने भी लॉक हैं वो सब यहाँ से हट जाएंगे। अब दोस्तों आपको यहाँ से बैक आ जाना है। इसके बाद में दोस्तों आपके फ़ोन में एक थीम नाम से एप्लीकेशन है, उसको इस तरह से ओपन कर लेंगे। इसके बाद में दोस्तों आपको अपने सर्च बार पे क्लिक करना है। यहाँ पे दोस्तों हमने एक कीवर्ड लिख रखा है, वही इस तरह से कॉपी कर लेंगे। आपको दोस्तों ध्यान से देखना है, ये कीवर्ड अपने फ़ोन में लिख लेना है। इसके बाद में यहाँ नीचे सर्च पे क्लिक कर देना है। अब दोस्तों यहाँ पे देखेंगे आपका वॉलपेपर आ चुका है, वो भी फ्री वाला। दोस्तों इस पर हम इस तरह से क्लिक कर देंगे। क्लिक करने के बाद दोस्तों यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन मिल जाएगा, इस पर हम इस तरह से क्लिक कर देंगे। क्लिक के बाद में दोस्तों आपको यहाँ कस्टमाइज पे क्लिक कर देना है इस तरह से। इसके बाद में दोस्तों आपके फ़ोन में यहाँ पे ये सभी टिक लगे हुए मिल जाएंगे। दोस्तों आपको ये सब टिक हटा देना है, सबसे ऊपर वाला लगे रहने देना है। इसके बाद में दोस्तों यहाँ नीचे अप्लाई कर देना है। अब दोस्तों आपके फ़ोन में सक्सेसफुली fingerprint lock लग चुका है। दोस्तों यहाँ पे देखेंगे हमने अपना फ़ोन लॉक किया और उसके बाद में दोस्तों यहाँ पे हमने अपना फिंगर लगाया, ये हमारा स्क्रीन लॉक ऑन हो गया। दोस्तों अगर video पसंद आई हो तो video को लाइक करें। अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।